Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आप सबका स्वागत है। आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं वो है Speed Maths। ये बेसिकली कोई चैप्टर नहीं है मैथ्स का, ये एक पोर्शन है जिसमें हम सीखेंगे कि बड़ी-बड़ी कैलकुलेशंस को जल्दी कैसे किया जा सकता है, क्योंकि हमारा मैथ्स टोटली बेस्ड है कैलकुलेशंस पर और ट्रिक्स पर। तो जितनी ज़्यादा हमें कैलकुलेशंस शॉर्ट करने की ट्रिक्स आती होंगी, हमारी मैथ्स को सॉल्व करना उतना हमारे लिए आसान हो जाएगा। मैं आपके लिए ये Speed Maths के छोटे-छोटे सेशंस बीच-बीच चैप्टर्स के लाता रहूँगा। जो जो मुझे Speed Maths की ट्रिक्स याद आती रहेंगी उन्हें मैं नए-नए सेशंस में इंट्रोड्यूस करता रहूँगा। आज हम करने जा रहे हैं इसका पार्ट वन। इसके कितने पार्ट होंगे ये मैं डेफिनेटली नहीं बता सकता, पर जितने भी पार्ट होंगे सबको पढ़ने में मज़ा आएगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, पहला हमारा टॉपिक है मल्टीप्लिकेशन का। तो आपको मल्टीप्लिकेशन से ज़्यादा इजी होता है सम करना या फिर मतलब जिसको हम कहते हैं एडिशन, वो करना। तो उसके लिए क्या चीज़ चाहिए हमें? हमें चाहिए कि सबसे पहली चीज़ हमें हर नंबर का डबल निकालना आना चाहिए। तो डबल निकालने के लिए भी आपको एक चीज़ याद रखनी है कि वन से लेके फोर तक नंबर का जो डबल होते हैं उनमें कैरी नहीं होता। जैसे वन का डबल है टू, टू का डबल है फोर, थ्री का डबल है सिक्स, फोर का डबल है एट, फाइव का डबल जब आता है तो टेन इंट्रोड्यूस्ड हो, हो जाता है और यूनिट डिजिट पर ज़ीरो आता है और ये वन कैरी में चला जाता है। पर वन से लेके फोर तक किसी भी नंबर का डबल नहीं होता। तो अगर आपको कोई भी नंबर आया होगा, जैसा कि आपको एग्जाम एग्जाम्पल में दिख रहा है कि 514 का हमें डबल करना है, तो हमें पता है फोर में कैरी नहीं होगा, ठीक है, फोर में कैरी ऑन नहीं होगा, तो हम यहाँ से शुरू कर देंगे डबल करना। 51 का डबल होता है 102 और 4 का डबल होता है 8। तो 514 का अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे यानी उसे डबल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 1028। बस सिंपल। नेक्स्ट, अब जैसा कि मैंने आपको बताया 5 से लेके आगे जो 9 तक है उन सब के कैरी फॉरवर्ड होंगे। तो आपको दिख रहा है यहाँ पर 6 है यानी इसका कैरी फॉरवर्ड होगा, ठीक है। तो आ जाते हैं हम अपने नंबर्स पे। 51 का होगा 102 और 6 का एक कैरी भी होगा तो ये 102 में ऐड हो जाएगा, हमारा 51 तक का पोर्शन आ गया 103। और 6 का डबल होता है 12, 12 का 1 हमने कैरी में दे दिया हुआ, सिर्फ 2 बचा, तो हमारा आंसर आ गया 1032। तो 516 का डबल आ गया 1032। ऐसे ही कोई भी एक रैंडम नंबर ले लो, ऐसा नंबर ले लेते हैं जिसमें दो ऐसे नंबर आ रहे हों जो, जो कि 4 से ऊपर हों, लाइक 4 सिक्सटी एट, इसका डबल करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे फोर का डबल, सिक्स का डबल जो होगा वो कैरी देगा, तो फोर के डबल में वन कैरी होगा, नाइन आ गया। सिक्स जो है इसको कैरी देगा एट का डबल, तो सिक्स के डबल का यूनिट डिजिट होता है टू, जिसको वन कैरी मिलेगा तो वो थ्री हो जाएगा, और एट का डबल तो सिक्सटीन होगा जिसका यूनिट डिजिट एंड में आना है। तो फोर सिक्सटी एट का डबल होता है नाइन थर्टी सिक्स। हमने कैसे किया, इसका कैरी इसको दिया और इसका कैरी इसको दिया, और इंडिविजुअल इंडिविजुअल नंबर को हम डबल करते गए और उनमें कैरी डालते गए, ठीक है। जैसा कि हमें अगर 468 के पहले नंबर को डबल करना था तो हमें देखना है कि 468 के नेक्स्ट नंबर जो है वो उसको कैरी दे रहा है या नहीं दे रहा है, ठीक है। बस इसी बेस पे आपके जो नंबर्स हैं वो डबल होते जाएंगे। अब ये क्वेश्चन असली में कहाँ यूज़ होंगे, ये क्वेश्चन असली में यूज़ होंगे ऐसे टाइप के क्वेश्चन पे। अब देखिए, सबसे पहले हमने सिक्स को डबल किया, ट्वेल्व आ गया। वन को हमने डबल करना है पर वन के आगे नाइन है जो कि हमें कैरी देगा, तो वन का डबल टू होगा, जब कैरी मिलेगा थ्री आ जाएगा, और नाइन का तो एट ही रहेगा क्योंकि नाइन का डबल एटीन होता है, ठीक है। ये किया हमने सिक्स वन नाइन को डबल। अब इस नंबर को वापस डबल करेंगे, हमारी फोर की मल्टीप्लिकेशन आ जाएगी, तो ट्वेल्व का डबल हो गया ट्वेंटी फोर, थ्री को मिलेगा कैरी तो यहाँ पर सेवन आएगा और एट का तो सिक्स आएगा, तो टू फोर सेवन सिक्स आ गया हमारा फाइनल आंसर, सिर्फ डबल कर करके। अभी तक हमने पढ़ा कि हमें हर नंबर का डबल पता होना चाहिए, साथ ही हमें हर नंबर का हाफ भी पता होना चाहिए। वो हमारी कहाँ हेल्प करेगा, वो हमारे ऐसे क्वेश्चन में हेल्प करेगा, जैसे कि फाइव को हम टेन बाई टू लिख सकते हैं, फिफ्टी को हम हंड्रेड बाई टू लिख सकते हैं, ट्वेंटी फाइव को हम हंड्रेड बाई फोर लिख सकते हैं। और कुछ क्वेश्चन जिसमें मल्टीप्लिकेशन एटीन से हो रही होगी तो हम उसको ट्वेंटी माइनस टू लिख सकते हैं, थर्टीन से हो रही होगी टेन प्लस थ्री लिख सकते हैं। ऐसी चीज़ें हमारी कैलकुलेशंस को आसान बनाने में हेल्प कर देगी। तो हमारे पास एग्जांपल है 84 फोर इंटू ट्वेंटी फाइव का। मैंने आपको बताया कि 25 को हम 100 बाई फोर लिख सकते हैं, तो 84 को हमने 100 बाई फोर लिखा, इसको 21 से काटा, 2100 आ गया हमारा फाइनल आंसर। और अगर हमें इसी को वन बाय वन सॉल्व करना पड़ता तो उसको तो पता नहीं कितना time लग जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, 46 को हमें 18 से मल्टीप्लाई करना है, तो मैंने आपको बताया 46 को 20 माइनस टू से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। 46 का डबल होता है 92 और 20 से मल्टीप्लाई करोगे तो 920। वहीं 46 का डबल 92 फिर से हमें इससे माइनस करना है। माइनस करना शुरू करो, 10 में से दो काटे आठ, यहाँ कैरी ऑन आएगा दो, इसने इसको कैरी दिया था आठ, एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट आपका आ गया फाइनल आंसर। आप कैलकुलेटर पे भी इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। ये आया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। इधर हमें 66 को 52 से मल्टीप्लाई करना है। आपके पास दो ऑप्शन है, 66 है तो हम 60 प्लस सिक्स कर सकते हैं, 52 से मल्टीप्लाई करोगे, एक ही बार 6 की मल्टीप्लिकेशन करोगे, दूसरी तो आपके पास आ ही जाएगी। या फिर इसको आप 52 को तोड़ लो 50 प्लस टू में, आपको पता है कि 50 प्लस फिफ्टी का मतलब है hundred by two plus two, ठीक है। 66 को हाफ करोगे 3300 आ जाएगा, और फिर 66 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे, आपको पता है 6 कैरी ऑन देगा, तो 132 आ जाएगा, 3432 आपका आ गया फाइनल आंसर, ठीक है। 66 की मल्टीप्लिकेशन अगर आपको 52 से करनी होती बिना ट्रिक अप्लाई किए तो आपको काफ़ी time लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा 95 को 4 से मल्टीप्लाई करना है। अगेन या तो आप 100 माइनस फाइव को 4 से मल्टीप्लाई कर लो तो 400 में से आपको 20 निकालने हैं, ठीक है, ये चीज़ भी आप कर सकते हो। या फिर आप 95, या फिर आप 95 को डबल करो 190 आएगा, फिर डबल करो 380 आएगा, दोनों में सेम ही time लग रहा है, तो कोई भी ट्रिक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आ गया 87 इंटू नाइन, वही 87 इंटू टेन माइनस वन, आठ सौ सत्तर में से 87 को आपने माइनस करना है। अब देखिए 870 में से 87 को तो आपने माइनस करना है, इसके लिए मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, माइनस करने का एक और तरीका बता देता हूँ कि 870 में से आप 70 प्लस सतारह माइनस कर लो, 87 ही माइनस करना है ना, 870 में से आप 70 प्लस सतारह माइनस करो, तो यानी कि जब 870 में से आप 70 माइनस करोगे आपके पास 800 आएगा, फिर ये माइनस इस प्लस को भी माइनस कर देगा, 870 में से आप 70 निकाल दोगे तो आपके पास 800 बचेंगे, ये जो है माइनस सत्रह आप और कर लोगे तो 800 में से जब आप 17 और माइनस करोगे 783 आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा। ये चीज़ मैं आपको एक बार फिर दिखाता हूँ। हमने क्या किया, 87 को हमने मल्टीप्लाई किया 10 माइनस वन से, ठीक है, एटी एट सेवेंटी तो हमारे पास आ गया, साथ में हमें माइनस करना था 87 और, इस 87 को हमने तोड़ लिया 70 प्लस 17 में, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर 17 दिख रहा था, जब हम इस 70 को इस 70 से माइनस करोगे तो हमारे पास सीधा सीधा नंबर आ जाएगा। तो हमने माइनस करना शुरू किया तो 870 माइनस 70 माइनस सतारह ऐसी कुछ बनेगी जब ये ब्रैकेट खोलेगी। 870 में से आपने 70 माइनस किए 800 आए, और 17 जब आपने और माइनस किए 783 आपका फाइनल आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि 75 को हमें, अ, 28 से मल्टीप्लाई करना है, तो 75 इंटू थर्टी माइनस टू कर सकते हो आप। 75 का डबल आपको पता है 150 होता है, और 75 का डबल अगर 150 है उसमें 75 आप और ऐड करोगे तो इसको आप ब्रेक कर लो 50 प्लस 25 में, डेढ़ सौ दो सौ बने, 25 ऐड करोगे 225 बने, 225 2250 क्योंकि एक ज़ीरो भी है, 2250 में से आपने 150 करना है तो 2100 आपका आंसर आ जाएगा। ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन आपके पास है कि मुझे पता है 100 बाई फोर होता है 25, अगर हम इसी चीज़ को 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा 75 बन जाएगा, यानी कि 3 into hundred by four into twenty eight को हम अगर सॉल्व करें तो हमारे पास हमारा फाइनल सोल्यूशन आ जाएगा।
फोर सेवन ज़ार, ठीक है, फोर सेवन ज़ार ट्वेंटी एट, तो सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन इंटू हंड्रेड आ गया ट्वेंटी फोर वन हंड्रेड, ठीक है। हंड्रेड टेन ऐसी टर्म्स जो हैं इनको हमें जितना एंड तक हो सके उतना एंड तक बचाना है, ताकि हमारी जो लास्ट मल्टीप्लिकेशन हो उसमें हमें सिर्फ नंबर ऑफ जीरोस लगाने हो, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सेवेंटी नाइन इंटू फाइव, तो मैंने आपको इंटू फाइव के लिए भी ट्रिक बता दी है, इसे हम लिखेंगे टेन बाई टू। अब हमें सेवेंटी नाइन का हाफ शायद नहीं आता हो, पर हमें एटी का हाफ आता है। एटी का हाफ होता है फोर्टी। अगर हम डबल में दो करते हैं तो हाफ में ज़ीरो पॉइंट फाइव करेंगे। सेवेंटी नाइन एटी से कम है तो उसका हाफ भी, इसका जो ये हाफ है इसमें भी हम ज़ीरो पॉइंट फाइव कम करेंगे, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव आएगा सेवेंटी नाइन का हाफ। जब हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री नाइन्टी फाइव आ जाएगा हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन मल्टीप्लिकेशन से ऊपर उठ के अब हम करेंगे माइनस, माइनस वाले क्वेश्चन हम सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो हमारे पास है three eighty minus two eighty four. मैंने आपको पहले भी ये ट्रिक मल्टीप्लिकेशन वाले में ही बता दी है कि थ्री एटी से हम पहले two eighty plus four minus करेंगे। टू एटी हमने क्यों लिया, ताकि हमारी सीधी सीधी जो है सब्ट्रैक्शन हो जाए। तो थ्री एटी से जब हम टू एटी माइनस करेंगे हमारे पास बचेगा हंड्रेड, फिर फोर जो है और माइनस होगा तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा नाइन्टी सिक्स। वैसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन ट्वेंटी फाइव में से हम six twenty five plus thirteen minus कर लेंगे, हंड्रेड फिर थर्टीन और माइनस होगा, एटी सेवन हमारा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट आया एट सेवेंटी में से हमें एटी सेवन माइनस करने हैं, तो एट सेवेंटी में से अगर हम सेवेंटी प्लस सेवनटीन माइनस कर ले, आ, मुझे लग रहा है मैंने ये क्वेश्चन आपको पहले करा दिया हुआ है, तो सेवेंटी सेवेंटी माइनस होगा एट हंड्रेड बचेगा, फिर सेवनटीन जब हम और माइनस करेंगे सेवन एटी थ्री। हाँ, ये क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी भी करा चुका था। इसी के साथ हमारे जो स्पीड मैथ्स है उसका पार्ट वन होता है ख़त्म। मुझे जैसे जैसे आगे और ट्रिक्स याद आती जाएंगी, कैसे सॉल्व करना है, मल्टीप्लिकेशन छोटी करनी है, नंबर्स को कैसे तोड़ना है, ये चीज़ें याद आती जाएंगी तो मैं और पार्ट्स भी इंट्रोड्यूस करता जाऊंगा। फिलहाल के लिए हम पार्ट वन को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.